Om Shanti. सोलह अगस्त। बाबा हम सभी को शुरू में ही नशा चढ़ा रहे हैं। बच्चे, तुम्हें कितनी हो, खुशी होनी चाहिए कि तुम स्वर्ग के परिजादे बनते हो। परी और परिजादे बहुत बड़ा स्टेटस है, बहुत बड़ा पद है। केवल हमें माया से युद्ध करना है। बाबा कह रहे हैं कई बच्चे हार मानकर बैठ जाते हैं, माया से युद्ध करते ही नहीं। तुम्हें माया से युद्ध करना है, तुम युद्ध के मैदान में हो, थकना नहीं है, हारना भी नहीं है। योग बल से माया पर विजय प्राप्त करनी है। बाबा कह रहे हैं भले ही गंदे विचार आएंगे, नींद फिट जाएगी, बुरे स्वप्न आएंगे, माया अपनी तरफ खींचेगी, लेकिन तुम्हें इससे जरा भी घबराना नहीं है। हम अपने को तैयार करें, हमें संपूर्ण पवित्र बनना है। तो माया से हमारी युद्ध चलेगी, लेकिन हमारे पास ज्ञान के अस्त्र शस्त्र और योग का बल है बहुत बड़ा। उसको साथ लेकर अगर हम माया से युद्ध करेंगे तो माया परास्त हो जाएगी। लेकिन अब युद्ध के मैदान में तो चले गए हों, लेकिन अस्त्र शस्त्र लिए ही ना हो, कुछ कवच भी ना पहना हो, तो कैसे विजय होगी? तो ज्ञान योग के अस्त्र शस्त्र, ज्ञान में स्नान करो तो तुम सुंदर बन जाओगे। डेली बाबा ज्ञान दे रहे हैं। दूसरी बात बाबा ने कहा, बाबा अच्छे खुशबूदार बच्चों को देखकर निश्चिंत रहते हैं। वाह मेरे बच्चे वाह। किसी का हल्का पुरुषार्थ रहता है, कोई माया से हार भी खाते हैं, तो बाबा को कोई चिंता नहीं होती। बाबा जानते हैं ये राज्य स्थापित हो रहा, राजधानी बन रही है। कोई बड़े होंगे, कोई छोटे होंगे। सतयुग में हालांकि कोई दुख नहीं है, सब भरपूर है, लेकिन अंतर तो होगा। उस अंतर का आभास भी होगा। जो छोटे होंगे, जिनके पास कम धन होगा, उन्हें जरूर रियलाइज होगा ये बहुत धनवान हैं, या ये महाराजा हैं, ये राजा हैं। एक डीप रियलाइजेशन तो वहां भी है, भले ही सब में बहुत प्यार है, ऊंच नीच का बड़े छोटे का भाव वहां नहीं है, परंतु ये फीलिंग तो अवश्य है। बाबा पूरा याद दिला रहे हैं, तुम पहले शांति धाम में थे, वहां संपूर्ण शांति होती है, डीप साइलेंस होती है। लोग शांति बहुत मांगते हैं, सन्यासी भी शांति के लिए जंगलों में जाते हैं, पर याद करो हमारा घर ही शांति धाम है, जहां शांति का सागर है।
तुम नीचे आए सतयुग में, बहुत सुखी थे, बहुत धनवान थे, वहां सुख भी था और शांति भी थी। तुमने दो युग तक राज किया, तुम श्री लक्ष्मी नारायण जैसे देवी देवता थे। द्वापर शुरू हुआ, इस्लामी बोधि आए, भारत वाले अपने धर्म को भूल गए, हिंदुस्तान भी कहने लगे अपने देश को। भला कभी हिंदुस्तान की माताओं की जय बोली? भारत माता की जय, भारत की माताओं की जय। तुम्हारा असली धर्म देवी देवता धर्म था, रियलाइज करा रहे हैं बच्चे तुम कितने महान थे। तुम्हारा धर्म सबको सुख देने वाला था, तुम्हारा धर्म बहुत शक्तिशाली था। जब तुम्हारा धर्म था तो और कोई धर्म नहीं था। तो बाबा बहुत अच्छी तरह डीप रियलाइजेशन दे रहे हैं और याद दिला रहे हैं, तुम्हें खुशबूदार फूल बनना है। योग बल के बिना तुम पवित्र खुशबूदार फूल नहीं बन पाएंगे। इसलिए अपनी योग की शक्ति को निरंतर बढ़ाते चलो। इसके लिए अच्छे अच्छे प्लान बनाओ, योग बैठकर भी योग का अभ्यास करो, ज्ञान स्नान करो, दूसरों को ज्ञान भी दो, तो तुम्हारी स्मृतियां भी फ्रेश होती जाएंगी और तुम्हारा योग का चार्ट भी बढ़ता जाएगा। बाबा प्रारंभ में ही याद दिला रहे हैं, बाप कितना मीठा मीठा है, टीचर भी तुम्हारा बहुत मीठा मीठा है, सदगुरु भी अति मीठा है, तुम्हें भी मीठे बनना है। तुम आत्माएं हो, आत्मा बहुत सूक्ष्म है, स्टार की तरह है, हीरे की तरह है। बाबा कह रहे हैं सबसे मजबूत जो पत्थर है वो हीरा ही होता है। जौहरी लोग इस बात को जानते हैं। तो हम आत्माएं हैं, हमें अब स्वर्ग में जाना है। बाबा की श्रीमत पर चलकर बाबा स्वर्ग की दुनिया को देखकर भी वंडर खाते हैं, अब की दुनिया कितनी विशाल, और स्वर्ग की दुनिया तो जैसे एक छोटा सा मॉडल। विचार करके देखें, नौ लाख लोग, नौ लाख तो आज एक शहर में रहते हैं, लेकिन फैले होंगे भारत के आधे हिस्से में। बड़े बड़े महल होंगे, बड़े बड़े घर होंगे, आंगन बगीचे लंबे चौड़े, और खाली स्थान भी बहुत ज्यादा। धीरे धीरे संख्या बढ़ेगी। तो बाबा हम सभी को बहुत बहुत सुख देने आ गया है। वरदान बहुत ही गहरा है, बेहद के वैराग्य वृत्ति द्वारा। बेहद की जो वैराग वृत्ति है ये बहुत बड़ी चीज है। सभी अपने संस्कारों से, जो पुराने संस्कार आ गए हैं, लड़ाई झगड़े के, दुख देने के, टकराव के, उस सब से मुक्त होकर नॉलेजफुल बनो।
चाहे सेवा का फील्ड हो, चाहे संबंध हो, सब में संस्कार कहीं ना कहीं बाधा डालते हैं, टकराव पैदा करते हैं। कई मनुष्यों में जिद का संस्कार होता है, हटते ही नहीं अपनी बात से, संघर्ष हो जाता है, सेवा स्थान का वातावरण निगेटिव हो जाता है। कई लोगों में क्रोध या अभिमान का संस्कार होता है, सेवाओं में बहुत डिस्टरबेंस होता है, ऑर्डर देने की आदत होती है, उसे लोग दूर जाने लगते हैं, संगठन कमजोर पड़ जाता है। हम सब नॉलेजफुल हैं और वैराग वृत्ति वाले हैं। अब हमें घर वापस जाना है, हमें सब कुछ बदलना है, तो अपने संस्कारों को बदलते चलें। स्लोगन बहुत गहरा, माया के सामने निर्भय और संबंधों में बहुत निर्माण, नम्र चित्त होकर रहना है। संबंधों में उन्हीं के सुख होता है जो बहुत नम्र चित्त हैं। जो अहंकारी हैं सुख चला जाता है, लड़ाई झगड़ा होती है। और माया से हमारा युद्ध है। माया भी पावरफुल है, जितना पावरफुल दूसरा योद्धा हो उतना ही पावरफुल सामने वाले को भी बनना पड़ता है। तो माया पावरफुल है, हमें भी बहुत पावरफुल बनना है मास्टर सर्वशक्तिमान के नशे के द्वारा। तो हम आज अभ्यास करेंगे। मैं आत्मा अति सूक्ष्म, मुझ में चौरासी जन्मों का पाठ भरा हुआ है, मैं चमकता हुआ हीरा हूँ, मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ और ऊपर से शांति के सागर की किरणें मुझ पर पड़ रही हैं। मैं बाबा का खुशबूदार फूल हूँ। ओम शांति।
To watch Peace of Mind channel videos on YouTube, subscribe us on youtube dot com slash T V Peace of Mind. Just a click for a peaceful life.